हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT के बाजार पर। दो आईपीओज आ रहे हैं बड़े बड़े मेन बोर्ड, एक नोवा एग्रीटेक कंपनी का नाम और दूसरे आईपीओ का नाम है epack durables। दोनों आईपीओज मेन बोर्ड आईपीओ की कैटेगरी में है, पंद्रह हज़ार वाले आईपीओ हैं ये। यहाँ पर बड़े लिस्टिंग की उम्मीदें डेफिनेटली अपन कर सकते हैं, क्योंकि जिस हिसाब से फाइनेंशियल्स आए हैं कंपनी के और जिस हिसाब से प्राइस बैंड्स पर कंपनी अपना आईपीओ लाई है, यहाँ से बड़ी लिस्टिंग की उम्मीदें जो है डेफिनेटली इन आईपीओज में लगाई जा सकती है। पूरी डिटेल्स इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे, कब ओपन है, कब क्लोज है, कब आपको पैसे लगाने हैं, कितने पैसे लगाने हैं, सब पर बात करते हैं। तो बिना किसी तरीके वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले epack durables की अगर बात करें तो 19 तारीख से 23 तारीख तक आईपीओ ओपन रहेगा। उसके बाद यहाँ पर 22 तारीख से 24 तारीख तक नोवा एग्रीटेक का आईपीओ ओपन रहेगा। तो ये दोनों आईपीओ ओपन रहते हुए देखने को मिलेंगे, ये बैक टू बैक आईपीओ रहते हुए देखने को मिलेंगे। सबसे पहले ईपैक की अगर बात करें तो 640 करोड़ का इशू है। एंड यहाँ पर कंपनी की अगर बात करें तो बेसिकली कंपनी की शुरुआत 2019 में हुई थी, तो ज़्यादा पुरानी कंपनी नहीं है, ऑलमोस्ट फोर ईयर्स से कंपनी कामकाज कर रही है। जहां पर कंपनी ड्यूरेबल लिमिटेड है, जहां पर कंपनी ओडीएम यानी ओरिजिनल डिजाइन मैन्युफैक्चरर है, जहां पर company room air conditioners provide करती हुई देखने को मिलती है। और काफ़ी दोस्तों बड़ा कंपनी का कामकाज है, क्योंकि यहां पर अगर आप कंपनी के फाइनेंशियल्स की बात करेंगे तो बेसिकली 740 करोड़ का रेवेन्यू कंपनी ने 2021 में अचीव किया था। और इस क्वार्टर की अगर हम बात करेंगे मार्च क्वार्टर की, तो यहां पर 1540 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू रहता हुआ देखने को मिला था। तीन साल में कंपनी का रेवेन्यू ऑलमोस्ट डबल हो गया है। प्रॉफिट 8 करोड़ का था, मार्जिन थोड़े कम है, लेकिन यहाँ पर, यहाँ पर भी प्रॉफिट जो है ट्रिपल होता हुआ देखने को मिला है। ऑलमोस्ट 31 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट रहता हुआ देखने को मिला है, मोर देन थ्राइस प्रॉफिट हुआ है। एंड यहाँ पर कंपनी की अगर अपन बोरोइंग्स की बात करेंगे तो डेफिनेटली 492 करोड़ के आसपास आउटस्टैंडिंग बोरोइंग्स रहती हुई देखने को मिली है कंपनी की। एंड ओवरऑल फाइनेंशियली कंपनी की ग्रोथ जो है क्लियरली विजिबल हो रही है। रही बात आईपीओ की, तो बेसिकली ये इशू जो है 640 करोड़ का है, हमने बात करी थी पहले भी, जहां पर 400 करोड़ का फ्रेश इशुएंस है और 240 करोड़ का कंपनी ओएफएस लाती हुई देखने को मिली है। तो अच्छा ब्रेकअप है, कंपनी के पास मेजर चंक जाने वाला है पैसों का, क्योंकि फ्रेश इशुएंस में पैसा कंपनी के अंदर आता है और ओएफएस में कंपनी जो है पैसा अपना शेयर सेल करती हुई देखने को मिलती है। एंड यहाँ पर आईपीओ की अगर बात करें तो 23 को क्लोजिंग के बाद 24 को डायरेक्ट यहाँ पर अलॉटमेंट है, 25 को रिफंड है और 29 को लिस्टिंग है। तो इसी महीने में आईपीओ लिस्ट होता हुआ देखने को मिल जाएगा। उसके बाद अगर अपन बात करें पैसों की तो चौदह हज़ार नौ सौ पचास रुपए का आपका मिनिमम निवेश होगा। लगभग दोस्तों एक लाख चौरानवे हज़ार आप रिटेल में मैक्सिमम लगा पाएंगे। सिमिलरली यहाँ पर आप small H N I category and big H N I category भी देख सकते हैं। रही बात कंपनी के वैल्यूएशंस की, तो कंपनी का आर ओ ई है 15% का, आर ओ सी है 12% का, डेट टू इक्विटी है 1.58 का और R O N W 15% का है। तो ओवरऑल कंपनी के फाइनेंशियल्स दोस्तों यहाँ पर डिसेंट रहते हुए देखने को मिल रहे हैं। हाँ, ज़्यादा बड़े और ज़्यादा अच्छे फाइनेंशियल्स तो नहीं है, बट ठीक ठाक फाइनेंशियल्स यहाँ पर रहते हुए देखने को मिल रहे हैं। रही बात इस आईपीओ के अलॉटमेंट की, तो के फिनटेक की वेबसाइट पर इस आईपीओ का अलॉटमेंट आएगा। करंटली इस आईपीओ की ग्रे मार्केट में भी कोई कामकाज नहीं है, price band दो सौ तीस रुपये का है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों आज आपने देखा ज्योति सीएनसी की लिस्टिंग हुई है 20% ऊपर, यानी मतलब 10% ऊपर हुई थी, फिर 20% तक तेजी गई है। तो कहीं ना कहीं आईपीओ मार्केट में फिर से यहाँ पर एक अच्छी तेजी की उम्मीदें जो है अपन लगा सकते हैं। डेफिनेटली यहाँ से अगर मार्केट रिकवर होते, रिवर्स होते, तो अच्छी तेजी की उम्मीदें जो है अपन इस आईपीओ से कर सकते हैं, अच्छी लिस्टिंग की उम्मीदें जो है अपन इस आईपीओ से कर सकते हैं। रही बात अब अगले आईपीओ की, तो वो है नोवा एग्रीटेक का आईपीओ। छोटा सा इशू है, कंपनी का कामकाज क्या है क्लियर यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। कंपनी बेसिकली 2007 में फाउंड हुई थी, जहां पर कंपनी फार्मिंग प्रोडक्ट्स बनाती हुई देखने को मिलती है। Basically crop, crop nutrition products हो गए, बायो पेस्टिसाइड्स हो गई, इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट हो गया, एंड न्यू टेक्नोलॉजीज जो कंप-, जिससे फार्मर की जो यील्ड है वो बढ़ती हुई देखने को मिले। तो ये काफ़ी अच्छा कंपनी का कामकाज है, बिजनेस है। तो आप कह सकते हैं कि फर्टिलाइजर सेक्टर से जुड़ी ये कंपनी रहती हुई देखने को मिल रही है। इस आईपीओ की अगर बात करेंगे तो ये आईपीओ भी दोस्तों लगभग यहाँ पर अपने को 143 करोड़ का रहने वाला है, जहां पर 112 करोड़ का फ्रेश इशुएंस है और 31 करोड़ का ओएफएस है। तो छोटा सा इशू है, तो यहाँ पर डेफिनेटली अलॉटमेंट की जो मारामारी है वो रहती हुई देखने को मिलेगी। क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखेंगे कंपनी का price band तो मात्र इकतालीस रुपए का price band है, तीन सौ पैंसठ शेयर आपको मिलेंगे। तो छोटा price band है तो डिमांड हमेशा ज़्यादा रहती है। प्लस दोस्तों छोटा इशू भी है, 143 करोड़ का इशू है। तो यहाँ पर एक बड़ी लिस्टिंग की उम्मीदें जो है अपन डेफिनेटली इस आईपीओ से कर सकते हैं, क्योंकि फाइनेंशियली अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट कंपनी का 6 करोड़ का जो प्रॉफिट था वो बढ़कर लगभग 20 करोड़ होता हुआ देखने को मिला है। कंपनी का रेवेन्यू 160 करोड़ से बढ़कर 210 करोड़ रहता हुआ देखने को मिला है। तो एक अच्छे फाइनेंशियल्स वाली कंपनी अब अपना आईपीओ लाती हुई देखने को मिली और I think so ये जो आईपीओ रहता हुआ देखने को मिलेगा बड़े लिस्टिंग गेन्स कराकर दिखा सकता है। रही बात इस आईपीओ की आरओई की, कंपनी की आरओ की, आरओई की, तो 39% का आरओई है, आरओसी 28% का है एंड डेट टू इक्विटी मात्र 1.11 का है, R O N W 32% का है। तो ये आईपीओ एक अच्छी आईपीओ की कैटेगरी में अपन इसको डालना चाहेंगे। और अभी अगर करंटली देखेंगे तो यहाँ पर ग्रे मार्केट में कोई कामकाज नहीं होता हुआ देखने को मिल रहा है, जीरो रुपीज़ पर ग्रे मार्केट ट्रेड करिए, बट I think so दो तीन दिन में ग्रे मार्केट भी शुरू हो जाएगी। और डेफिनेटली जिस हिसाब से price band आया है इस कंपनी का, अच्छी प्रीमियम पर उम्मीदें जो है इस आईपीओ की लिस्टिंग की रह सकती है। तो इस वीडियो में हमने सभी आईपीओ पर बात कर ली। और रही बात इस आईपीओ की dates की, तो 24 तारीख को इस आईपीओ का दोस्तों क्लोजिंग होगा, उसके बाद अलॉटमेंट आता हुआ देखने को मिलेगा, 25 तारीख को अलॉटमेंट रहता हुआ देखने को मिलेगा, 29 को यहाँ पर रिफंड्स है, 30 को यहाँ पर लिस्टिंग है। तो ये दोनों आईपीओ दोस्तों आपको जनवरी में ही लिस्ट होते हुए देखने को मिलेंगे। तो होप सो आपको वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में हमने epack durables और दोस्तों नोवा एग्रो दोनों आईपीओ को डिटेल में कवर किया है। एंड वीडियो अच्छा लगा चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। This video.